नमस्कार, मैं आपके साथ ज्योति खंडेलवाल और स्वागत है आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम डॉक्टर एडवाइस में, जहां हम आपको प्रत्येक बीमारी की जानकारी आपके लिए लेकर आते हैं। ऐसे ही गुरु नानक हॉस्पिटल से हमारे साथ जुड़ने जा रहे हैं डॉक्टर तेजेंद्र सिंह जी, जो गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट हैं, यानी पेट, आंत और लीवर की जो सुपर स्पेशलिस्ट हैं वो हमारे साथ जुड़ने जा रहे हैं। आइए उनसे जानते हैं पेट, लीवर और आंतों की अ, क्या बीमारियां होती हैं, कैसे उपचार होता है और क्या उनके लक्षण होते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम डॉक्टर एडवाइस में।
नमस्कार ज्योति जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको अ, मुझे यहाँ उपस्थित करने के लिए और मुझसे बात करने के लिए। मैं गुरु नानक हॉस्पिटल में पेट लिवर का स्पेशलिस्ट हूँ और यहाँ एज कंसल्टेंट गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हूँ और पेट और लिवर की बीमारियों का इलाज करता हूँ, जो आजकल बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई हैं। कुछ खाने पीने से, कुछ लोगों की लोगों की जीवन शैली की वजह से, कुछ जीवन शैली ऐसी हो गई है कि शराब तंबाकू का सेवन ज़्यादा हो गया, उससे पेट की तकलीफ़ें, लीवर की तकलीफ़ें बहुत बढ़ गई हैं। प्लस हमारी लाइफस्टाइल बहुत मॉडिफाइड हो गई है, बहुत स्थिर हो गई है, लोग बाहर नहीं जाते, घूमते, फिज़िकल एक्टिविटी बहुत कम हो गई है, उसकी वजह से भी लिवर और पेट की तकलीफ़ें बहुत बढ़ गई हैं।
सर, अगर मैं अ, पेट की बीमारियों के बारे में बात करूं तो सर कितने प्रकार की जो है पेट की जो बीमारियां होती हैं वो होती हैं, मतलब कितने प्रकार की होती हैं?
पेट की बीमारियां बहुत प्रकार की होती हैं। पेट हमारा बहुत बड़ा है, मतलब आप मानेंगे हमारे जो मुंह के रास्ते से जो शुरू होता है, खाने वाली पाइप होती है, स्टमक, पेट जिसे हम स्टमक कहते हैं, फिर छोटी आंतड़ी होती है, बड़ी आंतड़ी होती है। पूरी लंबाई आठ मीटर करीबन होती है। आठ मीटर बहुत होता है और आठ मीटर में बहुत सारी बीमारियां होती हैं जिनका हम मरीजों के लक्षण के हिसाब से उसका टेस्ट कराते हैं और उसका इलाज करते हैं।
सर, अगर मैं शुरुआती लक्षणों के बारे में बात करूं तो सर इन बीमारियों के शुरुआती लक्षण और इसके उपचार के बारे में आप जानकारी।
तो बहुत बीमारियां हैं। आमतौर पे जो बीमारियां आती हैं, जो मरीज़ मेरे पास ओपीडी में आते हैं, पेट का फूलना, कब्ज रहना, ये आमतौर पे लोगों की बीमारियां होती हैं। मोटापा एक उनमें से एक बीमारी है जिसकी वजह से ये सारी तकलीफ़ें बढ़ जाती होती हैं। शुगर की परेशानी पेशेंट्स को होती है। फिर लीवर के पेशेंट्स आते हैं मेरे पास जिनको पीलिया होता है या पेट में पानी भर जाता है या खून की उल्टी आती है, उसका दवाइयों से, एंडोस्कोपी से उपचार होता है कि डिपेंड करता है पीलिया किस प्रकार का है, उसके हिसाब से उसका उपचार। कुछ पीलिया दवाइयों से इलाज होता है, कुछ पीलियों का एंडोस्कोपी से भी इलाज होता है।
सर, अगर मैं बात करूं जो अ, मनुष्य की खाने की जो नली होती है सर, उसमें कई बार अ, खाना खाने में रुकावटें आती हैं, सर उसका अ, मुख्य क्या कारण होता है और किस तरीके की उसकी जांचें होती हैं?
देखो, खाना खाने में रुकावट आमतौर पे जो पेशेंट्स मेरे पास आते हैं जिनको खाना खाने में रुकावट होती है, वो बुज़ुर्ग लोग होते हैं, पचास साल साठ साल की उम्र में।
आमतौर पे उनमें कारण होता है गांठ का। कैंसर की यूजुअली गांठ होती है उनमें, जो तंबाकू का सेवन ज़्यादा करते हैं, टोबैको ज़्यादा खाते हैं, उन केसेस में, या शराब ज़्यादा पीते हैं, उन केसेस में कभी कभार हमें पाया जाता है कि खाने वाली, खाने में, खाने सटकने में दिक्कत होती है। शुरू शुरू में रोटी खाने में सटकने में दिक्कत होती है और धीरे धीरे बढ़ बढ़ के वो पानी पीना भी सटकना मुश्किल हो जाता है। उन केसेस में हमें एक एंडोस्कोपी अपने डॉक्टर से परामर्श करके एक एंडोस्कोपी ज़रूर करानी चाहिए ताकि हमें पता लग सके कि खाने में रुकावट किस वजह से है। कभी कभार क्या होता है, सिर्फ एक वेब होता है, सिर्फ एक फाइब्रस टिश्यू होता है जिसकी वजह से भी रुकावट आ सकती है, जिसको डायलेट करके मरीज बिल्कुल स्वस्थ हो जाता है। पर अगर गांठ है तो उसको एंडोस्कोपी करके उसका टुकड़ा लेके उसकी जांच करा के फिर उसका इलाज भी, आजकल इलाज कैंसर का भी संभव है, प्रोवाइडेड एक टाइम से टाइम पर इलाज हो, ज़्यादा लेट ना हो, जब कैंसर फैल गया है तब ना हो, शुरू शुरू में हो तो कैंसर का इलाज भी संभव है।
सर, अभी हाल ही में एक बच्ची के पेट से आपने सुई निकाली थी। सर, किस तरीके से आपने जाना कि उस बच्ची के पेट में सुई है और किस प्रकार से उसको निकाला गया?
हाँ, अभी रिसेंटली एक बच्ची आई थी, 20 वर्षीय लेडी थी, बच्ची थी, वो सुई धागा घर में सी रही थी और उसने सुई अपने मुंह में रख ली और रखते रखते बच्चे से, छोटे बच्चे से किसी से बात करने लग गई और गलती से वो सुई उसके पेट में चली गई। जब वो मेरे पास आई तो 3-4 घंटे हो चुके थे सुई पेट में गए हुए और हमने एक एक्सरे कराया, उसका पेट का एक्सरे कराया, उस एक्सरे में हमें सुई दिखी। फिर हमने उस लड़की को बेहोशी में एंडोस्कोपी के लिए लिया, सुई देखने के लिए कि सुई कहाँ पर है। आ, हमने एंडोस्कोपी करी, देखा सुई उसके पेट के एंट्रम में, एक हिस्सा होता है पेट का एंट्रम जिसे कहते हैं, उसमें गड़ी हुई थी, अंदर सुई गड़ी हुई थी। अब हमें ये डिसाइड करना था कि उस सुई को निकालना कैसे है। एंडोस्कोपी से सुई निकल जाती है, आराम से निकल जाती है। तो हमने एक बार तो सोचा कि एंडोस्कोपी से ऐसे ही निकाल दें, पर एक खतरा रहता है सुई निकालने में, एंडोस्कोपी से भी एक खतरा रहता है। जब हम सुई को निकालते हैं तो खाने वाली पाइप बहुत पतली होती है, तो निकालते निकालते वो सुई जो है खाने वाली पाइप को चीर सकती है, वो एक खतरा बहुत अहम रहता है। तो उसके लिए हमारे पास एक दूसरा वेप औजार है, वेपन है, अब जैसा कह लीजिए, ठीक है, ओवर ट्यूब। हम एंडोस्कोपी के ऊपर वो ओवर ट्यूब को चढ़ाते हैं और बेहोशी में हमने किया ये काम, बेहोश करके एनेस्थेटिस्ट आए, उन्होंने बेहोश किया बच्ची को, हमने एंडोस्कोप के ऊपर ओवर ट्यूब चढ़ाई, ओवर ट्यूब चढ़ा के हम एंडोस्कोप को अंदर ले गए, स्टमक के अंदर ले गए और सुई को पकड़ लिया एक तरफ से और पकड़ के उस ओवर ट्यूब के अंदर डाल दिया और एंडोस्कोप और ओवर ट्यूब को इकट्ठे हमने बाहर निकाल लिया। उससे क्या हुआ, खाने वाली पाइप में कोई इंजरी नहीं हुई, कुछ नहीं हुई और I think within five to seven minutes हम उस आ, सुई को बाहर निकाल पाए। 24 घंटे का ऑब्जर्वेशन रखा उस लड़की का, 24 घंटे अस्पताल में रही, ऑब्जर्वेशन में रही कि कोई दिक्कत ना हो, और 24 घंटे बाद हमने उस पेशेंट की छुट्टी कर दी।
तो सर अंदरूनी भाग जो शरीर के होते हैं तो उन शरीर के अंदरूनी भागों की देखभाल कैसे करनी चाहिए, इसको लेकर आप कुछ कहना चाहेंगे?
जी, जो अंदरूनी भाग है, ल्यूमिनल गैस्ट्रोएंटरोलॉजी से कहते हैं हम, जैसे हमारी खाने वाली पाइप हो गई, पेट हो गया, या हमारा छोटी आंत बड़ी आंत हो गई, इन चीज़ों का हमें बस ध्यान रखना है। एक तो जीवन शैली अच्छी रहे, मोटापा ज़्यादा ना बढ़े, सैर करते रहें, खाने में हरी सब्जियां, फल फ्रूट वो ज़्यादा लेते रहें, वो बहुत ज़रूरी है। वो मिर्च मसाले चीज़ें, तली चीज़ें कम खाएं, तेल चिकनाहट वाली चीज़ें कम खाएं, फास्ट फूड का सेवन कम करें, घर का खाना, पौष्टिक आहार ज़रूर लें।
तो ये थे हमारे साथ गुरु नानक अस्पताल से पेट रोग विशेषज्ञ, जी हाँ, डॉक्टर तेजेंद्र सिंह जी। आप सभी दर्शकों का SARVODAY TV को जो अटूट प्यार और सहयोग मिल रहा है, उसके लिए SARVODAY TV परिवार आप सभी दर्शकों का सदा ऋणी रहेगा। आपका SARVODAY TV पलवल जिले का एकमात्र ऐसा टीवी चैनल है जो दो दो केबल नेटवर्क पर चल रहा है। डिजाइनर केबल नेटवर्क और चांदनी केबल नेटवर्क पर उपलब्ध है, साथ ही सभी सोशल नेटवर्क पर भी उपलब्ध है। तो देखते रहें आपके क्षेत्र का सबसे लोकप्रिय चैनल SARVODAY TV INDIA.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।